प्यारे बच्चों, बच्चों, आज हमारी हिंदी की कक्षा है और हिंदी की कक्षा में हुम कर रहे हैं, कविता पाथ 25 जिसका नाम है अच्छे काम करो, चीख है? आजन करें के उसके कठिन शब्द अच्छे काम करना कौन कौन से होते हैं जैसे की रोजदात साफ करना सुहज़दी उठना बड़ों का आदर करना किसी से जगडा नहीं करना इश्वर का ध्यान करना वो सब हमरे क्या हैं अच्छे काम है जो आप सभी को करने चाहिए आजन करने हैं उसके कठिन शब्द तो पहला है मारा सवेरे सवेरे उसके बाद है गुरू जन गुरू जन गुरू जन मतलब टीचर है ना गुरू जन उसके बाद है जगडा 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 जगड़ा विचे इनदी आईगी ठीक है जगडा उसके बाद है ज्यान धयान आधा दो आईगा ठीक है ज्यान दियान के बाद हम लिखेंगे कड़वी कड़वी बड़ी की मातरा आएगी कड़वी कड़वी के बाद है उंचा चान बिल्दू के साथ चा उंचा फिर है स्नान अधस को न आ न स्नान उसके बाद है सम्मान सम अध्रमा और फिर पूरा मत के साथ सम्मान चाले क्या क्या बड़ा होने सवेरे, गुरुजन, जग्रा, ज्यान, कड़वी, कूचा, स्नान और सम्मान ठीक है अब हम करेंगे इसके वाक्या बनाओ ठीक है, पहला बाक्या बनाओं कि इसके लिए दुखियों दुख, यहां पर ऐसे दो बिंदी आती है, फिक्खियों ठीक है, दुखियों के लिए बाक्या बनाओं हमें दीन दुखियों की मदद, हमें दीन दुखियों की मदद कर्मी चाहिए हमें दीन दुखियों की मदद कर्मी चाहिए ठीक है, चाहिए उसके बाद उनका में है, सवेरे सवेरे के लिए बाक्या बनाओं लिए ठीक है, मेरे दादा जी मेरे दादा जी सवेरे से के लिए जाते हैं मेरे दादा जी सवेरे से के लिए जाते हैं चीक है, उसके बाद लिखेंगे मिल जुल कर मिल जुल कर मिल जुल कर मिल जुल कर के लिए राके रहें रहेंगे हमें हमें सभी त्यहार हमें हमें सभी त्यहार मिल जुल कर हमें सभी त्यहार मिल जुल कर मना में चाहिए तो अब हमने क्या किया है इसके वाक्या बनाओ हमने तीन शब्द लिए और उनके वाक्या बनाएं अब आपको क्या करना है अपनी कॉपी पर कटिन शब्द और वाक्या बनाओ सुन्दर हैंड़रिटिंग पर लिखने है और मैं आपको सेंड करने हैं, ओके? Have a nice day, bye-bye